नौशकार मैं मैं स्वागत करता हूँ आपको अपने इस योटूब चैनल पे दोस्तों नवजोती में एक आर्टिकल छपी हुई है तीन तारिक के डेट में आप देखेंगे तीन जनवरी 2022 के डेट में एक आर्टिकल छपी हुई है थोड़ा सा डिमोटिवेटिंग है लेकिन कोई डिमोटिवेटिंग नहीं है कहने का मतलब यह है कि यह सब चीज़ें आपको फरक नहीं पड़नी चाहिए जो होगा देखा जाएगा लेकिन अगर और भी एक्जाम हो रहे होंगे तो यह एक्जाम आपका होगा ठीक है तो अभी के लिए यह दिमाग में बना के जाएंगे इससे पहले वीडियो सुरू हो मैं आपको बता दू कि डील आप मन्त चरह रहा है इस महीने का डील आप मन्त के तहत आपको 399 रुपया का जो पास है उसमें 15% का डिस्कॉंट देते हुए यह मैं इस कूपन कोड यूज करते हैं तो 60 रुपय का आपको डिसकॉं कर सकते हैं एक साल का जो अगर पास खरीते हैं तो आपको 339 पड़ेगा और अगर आप लाइफ टैम चाहिए तो आपको 509 पड़ेगा नीचे डिस्क्रिप्स बॉक्स में लिंक दिया हुआ एक वाल ज़रूर भीजिट किजिएगा तो हम बात करें थे यह जो आठकिल चपी लग रहा है देश में ओमी क्राउन के मामलों को देखते हुए कई राज द्वारा भीड के कत्रित होने पर लगाई जा रही परवंद्यों से परिच्छाइट टल सकती है जैसा कि आपने देखा होगा कुछ एक दो दिन पहले ही बेश्ट बंगाल में चीजे लॉक्डान लेकिन अभी तक मुझे नहीं लग रहा है कि अभी कोई ऐसा चीजे होगी ठीक है क्योंकि अभी भी बेट करने वाली चीज है अभी भी आपके पास तक्रिवन पौने दो महीने का टाइम है या देड़ महीने का आप मांगे चलो कि अगर आपका एंटीपेसी हो तो देड़ जा रहा है लेकिन फिर भी आसा यह रखिए कि आपका एक्जाम हो जाएगा क्योंकि और भी एक्जाम चल रहे हैं जब तक पूरी तरीके से लॉग डो नहीं लगता तब तक आपके होने की संभाव नहीं है यह पेपर वाले कुछ भी लिखते रहें आगे इसमें दे रखा ह फीड बढ़ रहे हैं इसे में कई राजियों ने भीड को जोकने के लिए अलग अलग तरह के पवंदिया लगाना सुरू कर दीया है इसे में भृति के लिए केंप्यूटर बेस टेस्ट करना भरती बोर्ड के लिए आसान नहीं होगा और यह से मानन की चलिए कि आपका एक्जाम होगा और उसी को मदे नज़र रखके आपको तयारी करनी है यहाँ पर आगे दे रखा है बोड की भरती परिछाएं देश भर में एक दिन तै तीथी पर आयोजित की जाती है इसे में यदि मामले बढ़ते हैं तो परिछाएं तै तीथी पर कराना भरती बोड के लिए संभव नहीं होगा हला कि जो भी नेनर लिया जाएगा वह अभरती के स्वास्त को ध्यान में रखके लिया जाएगा प्रन्तु मौझूदा प्रस्तितियों को देखते हुए ग्रुप डी भरती परिच्छाए तैस फरवरी से कराना संभव नहीं लग रहा है मतलब कि यह पेपर वाले हमेशा यहीं बोलेंगा कि संभव नहीं लग रहा है यह मुझे नहीं लग रहा है कि यह मतलब कि जो जो स्टुडेंट है उसको मद्दे नजा रखके यह सब चीज़ें लिखते हैं यह से आगरा नहीं होगा क्या यह से कोई और बर्ड नहीं होगा क्या तो यह सिर्फ इसलिए पढ़ाया जाता कि ताकि सुविधा हो ठीक है नहीं होता है तो ज्यादा से ज्यादा एक महीने और टल सकते हैं आधा महीने टल सकते हैं यानि कि इसका मतलब ये तो होगा कि कम से कम आपका जो पढ़ाई है वो हम पर नहीं करेंगा उस दिन पर्टिकुलर डेट के समय अनौस होगा कि चलो ठीक है ओमिकरोन की बज़ासे हम एक महीने डिले कराएंगे तो इधर आपका जो एक महीने दिड़ महीने डिमोटिवेट फिल करके आप पढ़ाई छोड़ो दोगे उससे तो बेटर है कि उस समय आपको पता होनी चाहिए कि उस समय क्या होगा तो अभी के मद्द नजर आप ये मान के चलिए कि आपका एकजाम होगा और आपका एकजाम 23 परवरी से ही होगा अगर बाद में कुछ होता है तो देखा जाएगा क्योंकि देखें भविसर को तो कोई नहीं देखा न तो अभी जो आपके नोटिफिकेशन ओफिसियल नोटिफिकेशन है उसी को मान के चलिए कि 23 का एकजाम होगा और आपके जो सिविटी वन के जो रिजल्ट है वो 15 जनवरी को आ रहे हैं जितने भी अफिसियल डेटा है उसी को आप अच्छे तरीके से समझ के चलिए कि उसी को मतलब की एक रिफरेंस मांद के चलिए कि उसी समय होगा पहले भी यहां पर देखेगा लिखा है पहले भी बोड की और उसे एंटी पीसी भाती परिचा को कोविड नाइंटी के मामले बढ़ने के कारण बीच में रोकना पड़ा था तो तो सही है ठीक है वो तो सही है आपने देखा होगा कि आधा लोगों का एक्जाम हो गया था और सेवंत फेजवाले का तो एकजाम बहुत बाद में हुआ त तो उसमें 4-5 महिने डेले हुआ वो अलग मैटर है लेकिन इसमें मुझे नहीं लग रहा है कि इतना डेले किया जा सकता है क्योंकि अब लोगों को इस चीज से मतलब कि इस चीज में रहने की आदत हो गई है कि कोरोना आएगा कोरोना जाएगा अब उसके चलते तो हर चीज रोका नहीं जा सकता ना हाँ वो अलग बात है कि स्वास्त प्राइटी होनी चाहिए लेकिन आपको टी मोटिवेट नहीं होनी है एक्जाम तो होगा ही आप पढ़ाई करते रहिए नेरंतर पढ़ाई करते रहिए क्योंकि कट आफ तो नीचे जाएगा लेकिन इसका मतलब य से कोई नाया नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है संभवता सरकार प्रस्थितियों को देखते हुए जल्द ही कोई नीदने लेकर अब्यादियों को अबगत कराएगा तो ये देखिए ये जितने भी चीजे पेपर में छपी है वो सिर्फ और सिर्फ अनुमान लगाया हाँ वो अलग बात है कि बाद में क्या होगा मैंने सुरूम में ही समझा दिया कि बाद में क्या होगा वो बाद में देखा जाएगा अभी से ये सोचके कि उससे मैं एक्जाम नहीं होगा आपनी मोटिवेट फिल करके कम पढ़ाई करेंगे तो हो सकता है कि अगर एक्जाम ह बना रहा हूं तो आप तक यह चीजे पहुच चुकी होगी तो आप इसको पढ़के रिमोटिवेट करता है ठीक है तो अच्छी बात है आप पढ़ते रहिए ठीक है समय पे ही आपका एक्जाम होगा नेक्षी ब्रूमिलते हैं तब तक लिए धानेवाद